हेलो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ प्याज की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें डाला है मैंने सरसों का तेल। इसके बाद यहाँ पर डालेंगे एक तेज़ पत्ता, एक टेबल स्पून जीरा डालेंगे और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से लो मीडियम फ्लेम पर हम भून लेंगे, क्योंकि मसाले जितने भुने होंगे उनका टेस्ट सब्ज़ी में उतना ही अच्छा आता है। फिर यहाँ पर मैंने डाला है एक इंच अदरक का टुकड़ा, कद्दूकस करके डाल रही हूँ मैं। और आप चाहें तो लहसुन भी डाल सकते हैं इसमें कद्दूकस करके, मैंने नहीं डाला है। इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है एक प्याज, इसको स्लाइसेस में कट कर लिया है, थोड़ा बड़ा ही कट करना है और इसे भी डाल देंगे। फिर तीन से चार हरी मिर्च डालेंगे इसमें और डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा प्याज को भून लेंगे यहाँ पर। लो जो गैस का फ्लेम है वो हमें लो मीडियम ही रखना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर इसके बाद इसको कवर कर देंगे और कवर करके हमें प्याज को सॉफ्ट होने के लिए छोड़ देना है, यानी कि दो से तीन मिनट तक पका लेना है अच्छे से। और ये देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो गए हैं और प्याज जो हमारी है ना, उसने थोड़ा थोड़ा कलर भी चेंज कर दिया है और थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा चला लेंगे। इसके बाद यहाँ पर डालेंगे हम कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले हल्दी पाउडर, फिर डालेंगे इसमें एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करेंगे हम, वो भी डाल दिया मैंने आधा छोटी चम्मच। फिर यहाँ पर डाला है कसूरी मेथी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी का और इसे स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दही। दही को अच्छे से फेंट लिया है। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो कर देना है। यहाँ पर मैं थ्री टेबल स्पून दही इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छे से मिलाते हुए चलाना है जल्दी जल्दी से, ताकि ये दही फटे नहीं। अगर दही फट गया तो सब्ज़ी का जो टेस्ट है ना वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो इसे जल्दी जल्दी से मिला लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना कलर चेंज हो चुका है इसका और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा इससे। फिर इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी, ताकि प्याज हमारे और सॉफ्ट हो जाएँ। इसके बाद इनको हमें ढक के पकाना है। अगर आप दही की जगह मलाई का इस्तेमाल करना चाहें तो फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं। तो मलाई के साथ आपको थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डालना पड़ेगा, ताकि जो इसका टेस्ट है ना थोड़ा सा खट्टापन आ जाए सब्ज़ी में, इसलिए। और ये दो से तीन मिनट हो चुके हैं, प्याज हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं, सब्ज़ी हमारी बन कर के रेडी हो चुकी है। सर्व कर लेते हैं। और देखिए एकदम लाजवाब सी हमारी जो pyajkisabji है ना बन कर के रेडी हो चुकी है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा।